इस वीडियो के द्वारा मैं आपके साथ एक आसान step by step process share करने वाला हूं कि वास्तुशास्त्र के अनुसार सेप्टिक टैंक को घर में किस दिशा में किस स्थान पर बनाना है, जिससे घर में किसी प्रकार का कोई वास्तु दोष ना लगे। और इस वीडियो के एंड में आपको ये बताने वाला हूं कि सेप्टिक टैंक को घर से मिनिमम कितनी दूरी पर बनाना ठीक होता है। सो नमस्कार एंड welcome to Civiltect, मैं हूं रविशंकर। नाउ इस वीडियो में डिस्कस होने वाले टॉपिक्स: सेप्टिक टैंक क्या होता है, सेप्टिक टैंक बनाना जरूरी क्यों है, सेप्टिक टैंक को वास्तु के अनुसार कहाँ बनाना चाहिए, सेप्टिक टैंक और घर की दीवार के बीच में मिनिमम कितनी दूरी होनी चाहिए। Point number one, septic tank. Septic tank आपके घर के प्लम्बिंग एंड सैनिटरी सिस्टम का एक भाग है जो आपके घर से निकलने वाले सीवेज एंड वेस्ट वाटर को मैनेज करता है और उसको प्योरीफाई करके ग्राउंड वाटर सिस्टम में मिलाता है। Point number two, septic tank बनाना जरूरी क्यों है? सेप्टिक टैंक हमें गंदे पानी से होने वाली बीमारियों से बचाता है, इसलिए ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम सेप्टिक टैंक को वास्तु के अनुसार ऐसी लोकेशन या ऐसी जगह पे बनाएं जिससे हमारा घर और हम उसके होने वाले नेगेटिव इफेक्ट से बच सकें, ताकि वास्तु से मिलने वाले पॉजिटिव बेनिफिट्स हम ले सकें। सेप्टिक टैंक की लोकेशन के बारे में सबको कोई ना कोई डाउट रह जाता है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना ताकि सेप्टिक टैंक से रिलेटेड आपको कोई डाउट ना हो। Point number three, septic tank बनाने के लिए वास्तु स्थान। सो आप सबको सबसे पहले अपने प्लॉट को हर दिशा में तीन तीन भाग में बांट देना है, जिससे आपके प्लॉट के टोटल नौ भाग हो जाएंगे। फिर वैसे ही हर भाग को फिर से तीन तीन भाग में बांटना है, जिससे आपको हर डायरेक्शन में टोटल नौ भाग मिलेंगे। एंड यदि आपको समझ नहीं आ रहा है कि अपने प्लॉट के भाग कैसे करने हैं तो आप कमेंट करके बता देना, मैं आपके लिए इस टॉपिक पे एक अलग से सेपरेट वीडियो ले आऊँगा। अगर आपका प्लॉट पश्चिम मुखी है तो आप पश्चिम दिशा और वायव्य के बीच में इन भागों में सेप्टिक टैंक बना सकते हैं। अगर आपका प्लॉट उत्तरमुखी है तो आप उत्तर दिशा और वायव्य के बीच में इन भागों में सेप्टिक टैंक बना सकते हैं। अगर आपका प्लॉट पूर्व या दक्षिणमुखी है तो आप पूर्व दिशा और आग्नेय के बीच में इन भागों में सेप्टिक टैंक बना सकते हैं। इन लोकेशंस पे आप अपने प्लॉट की फेसिंग के अकॉर्डिंग सेप्टिक टैंक बना सकते हैं। अब ये जान लेते हैं कि सेप्टिक टैंक को किस जगह पे नहीं बना सकते हैं। वास्तु के अनुसार ईशान कोण, ब्रह्म स्थान एंड नृत्य कोण में सेप्टिक टैंक बनाने से बहुत बड़ा वास्तु दोष लगता है, इसलिए सेप्टिक टैंक बनाते समय ये हमेशा ध्यान में रखें कि सेप्टिक टैंक की लोकेशन वास्तु के अनुसार होनी चाहिए। Point number four, septic tank और घर के बीच में मिनिमम कितनी दूरी होनी चाहिए? वास्तु के अनुसार सेप्टिक टैंक और घर के बीच में मिनिमम पाँच फुट की डिस्टेंस होनी चाहिए। सो, इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए subscribe to Civiltect. Thanks for watching. जय श्री राम।